Hello everyone, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका Mayank. हम लोगों की यहाँ पर क्लास इलेवेंथ की NCERT fine arts की किताब चल रही है। आज आपका यहाँ पर अध्याय चौथा है। यहाँ पर हम लोग भारतीय कला और स्थापत्य में मौर्योत्तर कालीन प्रवृत्तियाँ अध्याय को पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखते हैं हमें क्या क्या डिस्कस करना है यहाँ पर। आज के अध्याय में हम लोग मौर्य साम्राज्य के पतन के बाद जो उनके हिस्सों में अलग अलग हिस्सों में जो नवीन राज्य उभरकर सामने आए हैं, तो उनके दौरान जो भी कला का विकास हुआ है वो हम यहाँ पर पढ़ेंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि ईसा पूर्व दूसरी शताब्दी में मौर्य वंश का पतन हो गया है और मौर्य वंश के पतन होने के बाद मौर्य साम्राज्य के अलग अलग हिस्सों पर नवीन शासकों का उदय हुआ है। जैसे उत्तर भारत में और मध्य भारत के कुछ हिस्सों में शुंग, कण्व, कुषाण और गुप्त शासकों ने अपना नियंत्रण स्थापित कर लिया है। वहीं दक्षिणी और पश्चिमी भारत में सातवाहनों, इक्ष्वाकुओं, अभीरों और वाकाटकों ने अपना वर्चस्व स्थापित कर लिया है। इसके अलावा ईसा पूर्व दूसरी शताब्दी में घटना और घटित होती है। इसी समय में सनातन धर्म के दो मुख्य संप्रदायों का उदय भी होता है। ये दो मुख्य संप्रदाय वैष्णव संप्रदाय और शैव संप्रदाय हैं। वैष्णव संप्रदाय को मानने वाले लोग जो हैं विष्णु और विष्णु के जो विभिन्न रूप हैं उनमें आस्था रखते थे, और शैव संप्रदाय को मानने वाले लोग जो हैं शंकर और उनके जो विभिन्न रूप हैं उनमें आस्था रखते थे। तो इसी समय हम सनातन धर्म के दो संप्रदायों को भी देखते हैं, एक तो वैष्णव संप्रदाय है और दूसरा शैव संप्रदाय या शैव धर्म है। अब देखिए इसी काल में यानी कि भारत में ईसा पूर्व दूसरी शताब्दी की अगर हम बात करें तो इसी काल में मूर्तिकला के कुछ हमें उत्कृष्ट उदाहरण एमपी के विदिशा और भरूच से, बिहार के बोधगया से, आंध्र प्रदेश के जगईपेट से, यूपी के मथुरा से, ओडिशा के खंडगिरी उदयगिरी रीजन से और महाराष्ट्र के भज और पावनी रीजन से हमें देखने को मिलते हैं। अब बात करते हैं भरूच में पाई गई मूर्तियों की। तो यहाँ पर हम लोग भरूच में जो भी मूर्तियां पाई गई हैं उनकी विशेषताओं को देखेंगे। भरूच में जो भी मूर्तियां पाई गई हैं ये मूर्तियां मौर्य काल की यक्ष और यक्षिणी की मूर्तियों के समान दीर्घाकार हैं, यानी कि लंबी हैं। जैसा कि हमने यक्षिणी की दीदारगंज वाली प्रतिमा देखी थी जो कि मौर्य काल की एक प्रतिमा थी, तो उसी तरह की यहाँ की भी प्रतिमाएं हैं जो कि दीर्घाकार हैं, यानी कि लंबी हैं। यहाँ की प्रतिमाओं के आयतन के निर्माण में कम उभार है, यानी यहाँ की जो आकृतियां हैं चित्र की सतह से बहुत ज़्यादा उभरी हुई नहीं है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ की आकृतियां चित्र की सतह से बहुत ज़्यादा उभरी हुई नहीं दिखाई गई हैं। भरूच में आख्यान फलक अपेक्षाकृत कम पात्रों के साथ दिखाए गए हैं। देखिए ये जो आप देख पा रहे हैं, ये पूरा जो हिस्सा आप देख पा रहे हैं पत्थर पर, इसको आख्यान फलक बोलते हैं।
आख्यान फलक के माध्यम से किसी घटना को दर्शाया जाता है, किसी कहानी को नरेट किया जाता है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ का जो आख्यान फलक है इसमें बहुत ज़्यादा पात्र नहीं है, कम पात्र हैं। लेकिन जैसे जैसे समय आगे बढ़ता जाता है, कहानी के मुख्य पात्रों के अलावा अन्य पात्र भी चित्र की परिधि में प्रकट होने लगते हैं। यानी यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर कहानी का ये मुख्य पात्र ये है, इसके अलावा अन्य पात्र भी यहाँ पर चित्र की परिधि में आने लगते हैं। हालांकि यहाँ के जो आख्यान फलक हैं अन्य जगहों के, यानी कि अमरावती या सांची के स्तूप में जो आख्यान फलक मिले हैं, वहां की तुलना में यहाँ के आख्यान फलकों में कम पात्र हैं। कभी-कभी एक भौगोलिक स्थान पर अधिक घटनाएं चित्र की परिधि में एक साथ दर्शाई गई हैं। यानी कभी-कभी क्या हुआ है, एक ही आख्यान फलक में अलग-अलग घटनाओं को दर्शाया गया है, या फिर कभी-कभी ये भी हुआ है कि एक ही घटना को पूरे के पूरे संपूर्ण चित्र में दर्शाया गया है। यानी यहाँ के चित्रकारों ने आख्यान फलक में जितना भी उपलब्ध स्थान है उसका भरपूर इस्तेमाल किया है। इसके अलावा यहाँ पर जो आख्यान फलक में मूर्तियां बनी हुई हैं, चित्र बने हुए हैं, उनके बारे में बताया गया है कि चित्र की सतह के छिछले उत्कीर्णन के कारण हाथों को जुड़ा हुआ और पैरों को बढ़ा हुआ दिखाया गया है। क्योंकि यहाँ का जो उत्कीर्णन है बहुत ज़्यादा गहरा नहीं है, छिछला उत्कीर्णन है, तो छिछले उत्कीर्णन की वजह से जैसे आप लोग देखते हैं मूर्तियों के जो हाथ पैर होते हैं, अंग प्रत्यंग हमें स्पष्ट दिखाई देते हैं, तो उस तरह के अंग प्रत्यंग यहाँ पर नहीं है। अंग प्रत्यंग जो है फलक से जुड़े जुड़े हुए हैं, आख्यान फलक से जुड़े हुए हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, हाथों को यहाँ पर जुड़ा हुआ दिखाया गया और पैरों को आगे बढ़ा हुआ दिखाया गया है। लेकिन आगे चलकर आकृतियों का उत्कीर्णन और ज़्यादा गहरा होने लगा है, आकृतियों का आयतन भी बढ़ गया है, जिससे मनुष्यों और जानवरों के शरीर का प्रतिरूपण असली जैसा होने लगा है। यानी आगे चल के क्या हुआ है कि उत्कीर्णन है और ज़्यादा गहरा हो गया है, तो उत्कीर्णन गहरा करने की वजह से क्या हुआ है, जो भी आकृतियां यहाँ पर बनाई गई हैं वो आकृतियां एकदम त्रिआयामी रूप में दिखने लगी हैं। अभी तक आकृतियों में एकदम से त्रिआयामी उभार दिखा पाना संभव नहीं था, हल्की सी यहाँ पे उत्कीर्णन हुआ है तो यहाँ पे छिछली आकृतियां दिखती थी जिनमें उनके अंग प्रत्यंग बहुत ज़्यादा स्पष्ट नहीं दिख पाते थे। लेकिन अब क्या है, उत्कीर्णन और ज़्यादा गहरा कर दिया गया है तो उनके जो अंग प्रत्यंग है वो स्पष्ट रूप से दिखने लगे हैं। भरहुत बोध गया, सांची का स्तूप नंबर दो और जगह पेट में पाई गई मूर्तियां इस शैली के अच्छे उदाहरण हैं। देखिए भरहुत में भी यहाँ पर जो भी आख्यान है, आख्यान की जो उद्गतियां हैं, उनमें जातक कथाओं का चित्रण बहुत अच्छे तरीके से किया गया है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं एक आख्यान फलक में जातक कथा का चित्रण किया गया है। विभिन्न प्रदेशों में जैसे जैसे स्तूपों का निर्माण बढ़ता गया है तो उनकी शैलियों में भी अंतर आने लगा है, यानी वहां पर जो भी चित्रकारी की गई है उन चित्रकारियों में शैलियों में अंतर देखने को मिलता है। जैसे एक उदाहरण बताया गया है कि ईसा पूर्व पहली और दूसरी शताब्दियों की सभी पुरुष प्रतिमाओं में जो केश सज्जा है, यानी उनके जो बाल हैं गुथे हुए दिखाए गए हैं। यानी कहने का मतलब यह कि ईसा पूर्व पहली और दूसरी शताब्दी की जो भी पुरुषों की मूर्तियां बनाई गई हैं उनमें उनके बालों को गुथा हुआ दिखाया गया है। देखिए भरहुत स्तूप जो है आज जीर्ण शीर्ण अवस्था में है, यानी नष्ट हो चुका है। यहाँ पर मिले जो भी आख्यान फलक मिले हैं, यहाँ की जो मूर्तियां मिली हैं, यहाँ से ले जाकर कलकत्ता म्यूजियम में रख दी गई हैं, क्योंकि भरहुत स्तूप नष्ट हो चुका है। तो भरहुत में जो मूर्तियां वगैरह पाई गई हैं वो आज हम भारतीय संग्रहालय कोलकाता में हम लोग देख सकते हैं।
अब है सांची का स्तूप। सांची का स्तूप प्राचीन भारत की स्तूप वास्तुकला का सर्वोत्तम उदाहरण माना जाता है और ऐसा माना जाता है कि प्राचीन भारत के जितने भी स्तूप हैं, उन स्तूपों में एक सांची का स्तूप ऐसा है जो कि अब तक बचा हुआ है। जैसे अमरावती, भरुत, यहाँ के स्तूप नष्ट हो चुके हैं और भारत के अन्य स्थानों पर जो स्तूप पाए गए हैं वो भी नष्ट हो चुके हैं। ये नष्ट हो चुके हैं या फिर अभी भी खंडित अवस्था में है, जबकि सांची का स्तूप जो है अभी भी बचा हुआ है। इसके बचने का रीजन हमने क्लास ट्वेल्थ की जब इतिहास की पुस्तक पढ़ाई थी तो आपको बताया था कि यहाँ के स्थानीय शासकों ने इसको संरक्षण प्रदान किया, इसी वजह से सांची का स्तूप आज तक बचा रहा है, जबकि भरहुत और अमरावती के जो स्तूप थे वो नष्ट हो चुके हैं। मूर्तिकला के विकास के अगले चरण को सांची के स्तूप प्रथम, मथुरा और आंध्र प्रदेश के गुंटूर जिले के वेंगी स्थान पर जो मूर्तियां पाई गई हैं उनमें हम लोग देख सकते हैं। सांची यूनेस्को के द्वारा घोषित एक विश्व विरासत स्थल है। वैसे तो यहाँ पर अनेक छोटे बड़े स्तूप हैं, लेकिन इनमें से तीन मुख्य हैं। स्तूप संख्या एक, स्तूप संख्या दो और स्तूप संख्या तीन जो है यहाँ पर मेन है। ऐसा माना जाता है कि स्तूप संख्या एक में बुद्ध के अवशेष रखे हुए हैं, वहीं स्तूप संख्या दो में उनसे कम प्रसिद्ध दस अरहतों के अवशेष हैं जो कि बाद की तीन पीढ़ियों से बिलोंग करते थे। अरहत क्या होता है? देखिए, बौद्ध धर्म में अरहत या अरहंत वह है जिसने अस्तित्व की वास्तविक प्रगति में अंतर्दृष्टि प्राप्त कर ली है और निर्माण प्राप्त कर लिया तो उसको अरहत बोला जाता है। स्तूप संख्या तीन में सारिपुत्र और महामोगलायन इनके अवशेष रखे हैं। देखिए, सारिपुत्र और महामोगलायन ये दोनों मित्र थे जो कि बाद में बुद्ध के शिष्य बन गए हैं और शिष्य बनने के बाद जो है ये दोनों राइट हैंड बोले जाते थे, यानी एक लेफ्ट हैंड और राइट हैंड बोला जाता था। तो इनके यहाँ पर अवशेष रखे गए हैं और ये अवशेष स्तूप संख्या तीन में है। स्तूप संख्या एक की यहाँ पर बात करें, देखिए ये देख पा रहे हैं आप, ये स्तूप संख्या एक है जो कि आपके सामने इमेज में दर्शाया गया है। ये स्तूप संख्या इसे एक बोला जाता है। स्तूप संख्या एक जो है ये नक्काशी के लिए फेमस है। अपने मूल रूप में यह स्तूप ईंटों का एक छोटा सा ढांचा था जिसे सम्राट अशोक के द्वारा बनवाया गया था, लेकिन आगे चलकर इसको और ज्यादा बड़ा बना दिया गया, यानी इसके आगे पीछे जो है ईंटों की जगह फिर पत्थर लगा दिए गए। अशोक सिंह शीर्ष स्तंभ एक शिलालेख के साथ इस स्तूप के दक्षिण की ओर पाया जाता है। तो ऐसा माना जाता है कि कभी ये स्तूप जो है मठीय संस्कृति का केंद्र भी हुआ करता था। इस स्तूप में चार तोरण हैं। तोरण का मतलब प्रवेश द्वार, ये जो स्थान इसे तोरण बोलते हैं, तोरण का मतलब प्रवेश द्वार है। चार तोरण हैं और इन तोरणों पर बुद्ध के जीवन की घटनाओं और जातक कथाओं के अनेक प्रसंगों को प्रस्तुत किया गया है। देखिए, ऐसा माना जाता है कि यहाँ का जो दक्षिणी तोरण है इसके बगल में कभी अशोक का सिंह स्तंभ हुआ करता था, तो ये सबसे पहले बनाया गया था, ऐसा पुरातत्वविदों का मानना है।
प्रत्येक तोरण की बात करें तो प्रत्येक तोरण में दो सीधे खड़े स्तंभ हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर दो सीधे खड़े स्तंभ हैं और उनकी चोटी पर तीन आड़ी दंडिकाएं हैं। इनकी चोटी पर आप देख पा रहे हैं तीन आड़ी दंडिकाएं हैं। आड़ी दंडिका पर साल मंजिकाओं, साल मंजिका का मतलब होता है कि पेड़ की शाखा पकड़े हुए स्त्री, तो आड़ी दंडिकाओं पर जो है साल मंजिकाओं की आकृतियां बनी हुई हैं। प्रतिमाओं का जो संयोजन है अधिक उभारदार है और यहाँ का जो संपूर्ण अंतराल है भरा हुआ है, पूरा आख्यान फलक यहाँ का भरा हुआ है। जैसा कि हम भरहुत की बात कर रहे थे कि भरहुत में जो भी संयोजन था बहुत ज़्यादा उभारदार नहीं था, बल्कि छिछला उत्कीर्णन किया गया था, जबकि यहाँ पर ऐसा नहीं है, यहाँ पर गहरा उत्कीर्णन है, इसी वजह से संयोजन जो है उभारदार है और पूरा का पूरा अंतराल भरा हुआ है। यहाँ पर जो भी मूर्तियां या चित्र आप लोग देख पा रहे हैं तो ऐसा लग रहा है देखने में बिल्कुल नेचुरल हो, क्योंकि बहुत ज़्यादा गहरा उत्कीर्णन है। तो गहरा उत्कीर्णन होने की वजह से अंग प्रत्यंग यहाँ पर स्पष्ट दिखाई दे रहे हैं। तो वही चीज़ यहाँ पे बताई गई है कि हाव भाव और शारीरिक मुद्राओं का प्रस्तुतिकरण स्वाभाविक है और शरीर के अंग प्रत्यंग में कोई कठोरता नहीं दिखाई देती है। यानी ऐसा नहीं है कि अंग प्रत्यंग बहुत ज़्यादा चिपके हुए हों, ऐसा बिल्कुल नहीं है। इस वजह से यहाँ पर इनमें कोई कठोरता दिखाई नहीं देती है। सिर जो है काफ़ी उठे हुए हैं, भारी रेखाओं की कठोरता या अनियमितता कम हो गई है। भारी रेखाओं से मतलब ये होता है कि जब कोई मूर्तिकार मूर्ति बनाता है तो उसमें आप देखते होंगे एकदम लाइन सी होती हैं। अभी हम आगे चल के दिखाएंगे रेखाएं कठोर कैसी होती हैं, सॉफ्ट कैसे होती हैं। यानी जैसे मान लीजिए कोई मूर्ति कोई मूर्तिकार बना रहा होगा तो स्टार्टिंग में जो है यहाँ पर गहरी गहरी लाइनें टाइप हो जाती हैं, तो लेकिन यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर जो भी आकृतियाँ उकेरी गई हैं उनमें वो गहरी गहरी लाइनें नहीं दिखाई देती हैं, यानी रेखाओं की जो कठोरता है वो कम हो जाती है। इसके अलावा आकृतियों को गति दे दी गई है, यानी यहाँ की आकृतियाँ ऐसी लग रही हैं जैसे मूव करने वाली हो, जैसे हाथी को गतिमान मुद्रा में दिखाया गया है, स्त्री को भी देख रहे होंगे एक पैर बाहर की तरफ है, गतिमान मुद्रा में दिखाया गया है, तो आकृतियों को गति दे दी गई है। हालांकि बुद्ध को अभी भी यहाँ पर प्रतीकों के रूप में प्रस्तुत किया गया है। प्रतीकों में मतलब खाली सिंहासन, पद, छत्र, स्तूप, कमल, इन सब के माध्यम से बुद्ध को अभी भी प्रस्तुत किया गया है। ये सब बुद्ध के प्रतीक बोले जाते हैं। सांची के स्तूप प्रथम में आख्यान अधिक विस्तृत कर दिए गए हैं, किंतु महारानी का स्वप्न प्रसंग प्रस्तुतिकरण जो है बहुत ही सरल तरीके से किया गया है। यानी कि आप लोग जानते होंगे गौतम बुद्ध की जो माँ है उनका नाम महामाया है, और इनकी माँ का जो स्वप्न प्रसंग प्रस्तुतिकरण है उसमें क्या है, इनकी माँ सो रही होती हैं और वो सपना देखती हैं कि एक हाथी जो है उनके घर में प्रवेश कर जाता है, तो वो जो प्रसंग है वो यहाँ पे प्रस्तुत किया गया है। स्तूप संख्या एक सबसे पुराना स्तूप है, लेकिन स्तूप संख्या दो की वेदिका पर, यानी वेदिका का मतलब रेलिंग पर जो आकृतियां उकेरी गई हैं वे स्तूप संख्या एक से भी पहले की हैं। इससे यह स्पष्ट हो जाता है कि स्तूप संख्या, स्तूप संख्या एक की जो आकृतियां हैं वो बाद में लगाई गई हैं, जबकि स्तूप संख्या दो की जो वेदिका बनाई गई है वो पहले बनाई गई है।
अब हम लोग मथुरा, सारनाथ और गांधार की मूर्तिकला शैली के बारे में देखेंगे। तो ईसा की पहली शताब्दी में और उसके बाद उत्तर पश्चिम भारत में गांधार, जो कि वर्तमान में पाकिस्तान में पड़ता है, मथुरा और दक्षिण भारत में वेंगी, जो कि वर्तमान आंध्र प्रदेश राज्य में स्थित है, ये कला उत्पादन के महत्वपूर्ण केंद्र बन गए हैं। अब तक जो है बुद्ध को प्रतीकों के माध्यम से प्रस्तुत किया जाता था, लेकिन चूंकि अब इस समय तक आते आते बौद्ध धर्म के अंदर ही महायान संप्रदाय का उदय भी हुआ है, तो महायान संप्रदाय के उदय की वजह से बुद्ध को प्रतीकात्मक रूप की जगह अब मानव रूप मिल गया है, यानी अब जो है बुद्ध की मूर्तियां बनाई जाने लगी हैं। तो मथुरा और गांधार में बुद्ध के प्रतीकात्मक रूप को मानव रूप मिल गया है। सबसे पहले बात करते हैं गांधार शैली की। तो गांधार की जो मूर्तिकला की परंपरा है, इसमें बैक्ट्रिया, पार्थिया और स्वयं जो गांधार की स्थानीय परंपरा है, इसका संगम हो गया है। वहीं मथुरा की मूर्तिकला की स्थानीय परंपरा उत्तर भारत और जो अन्य इलाके हैं उत्तर भारत के, उनमें फैल गई है। इसका एक उदाहरण बताया गया है कि पंजाब में संगोल स्थल पर जो स्तूप की जो मूर्तियां पाई गई हैं, उनमें मथुरा शैली के तत्व देखने को मिलते हैं। मथुरा में बुद्ध की जो प्रतिमाएं हैं, यानी मथुरा में जो बुद्ध की आरंभिक प्रतिमाएं बनाई गई हैं, तो ये आरंभिक यक्ष की मूर्तियों जैसी ही बनी हैं। लेकिन जो गांधार की बुद्ध की प्रतिमाएं हैं, इनमें यूनानी शैली की विशेषताएं पाई जाती हैं। देखिए, मथुरा में केवल बुद्ध की प्रतिमा ही नहीं बनी है, बल्कि आरंभिक जैन तीर्थंकर, सम्राट, विशेषकर कनिष्क की जो बिना सिर वाली मूर्ति है और चित्र वगैरह, ये सब मथुरा में बनाए गए हैं। तो हम ये नहीं कह सकते हैं कि मथुरा में केवल बुद्ध की मूर्तियां बनी हैं। मथुरा में जो है आरंभिक जैन तीर्थंकरों की, सम्राटों की, खास करके कनिष्क की, ये सब मूर्तियां ये भी बनी हैं। इसके अलावा इस काल में जो वैष्णव प्रतिमाएं हैं, यानी हिंदू धर्म से संबंधित जो प्रतिमाएं हैं, वो भी बनती रही हैं। हालांकि संख्या की दृष्टि से बौद्ध प्रतिमाओं की संख्या ज़्यादा थी। तो यहाँ पे वही चीज़ बताई गई है कि वैष्णव प्रतिमाएं, जिसमें विष्णु और उनके विभिन्न रूपों की प्रतिमाएं हैं, शैव प्रतिमाओं में शिव के लिंगों और उनके मुखलिंगों की प्रतिमाएं हैं, ये भी मथुरा में पाई गई हैं। लेकिन संख्या की दृष्टि से जो बुद्ध की प्रतिमाएं हैं, ये अधिक पाई गई हैं, यानी उस काल में बुद्ध की प्रतिमाएं यहाँ पे सबसे ज़्यादा बनाई गई हैं। विष्णु और शिव की प्रतिमाएं जो हैं, उनके आयुधों, उनके जो अस्त्र शस्त्र हैं, उनके साथ दिखाई गई, चक्र और त्रिशूल के साथ प्रस्तुत की गई हैं। आकृतियों का विस्तार चित्र की परिधि के बाहर दिखाया गया है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर आख्यान फलक में आकृतियों का विस्तार है चित्र की परिधि के बाहर दिखाया गया है। ऐसा नहीं है कि उभार कम हो, उभार बहुत ज़्यादा है, तो इनके बाहर दिखाया गया है। इनके चेहरे गोल हैं, चेहरा एकदम गोल आप देख पा रहे हैं, और इस पर मुस्कान दर्शाई गई है। मूर्तियों के आयतन का जो भारीपन है ये कम कर दिया गया है, यानी कि बहुत ज़्यादा बल्कि मूर्ति नहीं लग रही है, बहुत ज़्यादा बल्क नहीं लग रही है, भारीपन कम कर दिया गया है और इनमें मांसलता दिखाई गई है। मांसलता का मतलब क्या है, एकदम हष्टपुष्ट शरीर दिखाया गया है। इनके कंधे चौड़े हैं, यानी इनके जो कंधे जो हैं ये चौड़े हैं, दिखाए गए हैं।
इसके अलावा शरीर के जो वस्त्र हैं वो स्पष्ट रूप से दृष्टिगोचर होते हैं, यानी हमें देख पा रहे हैं यहाँ पर कि मूर्ति में एक साइड में वस्त्र पड़ा हुआ है तो ये हमें दृष्टिगोचर होते हैं। हालांकि यहाँ पर जो मूर्तियां हैं उन मूर्तियों में पूरी मूर्ति को वस्त्र से कवर नहीं दिखाया गया है, बल्कि उनके शरीर के जो बायां कंधा है उस पर ही वस्त्र दिखाया गया है। तो शरीर के जो बाएं कंधे हैं ये ढके हुए हैं। इस काल में बुद्ध, यक्ष यक्षिणी, शैव और वैष्णव देवी देवताओं की प्रतिमाएं, इसके अलावा जो सम्राट वगैरह हैं उन सम्राटों की मानव मूर्तियां भी बड़ी संख्या में बनाई गई हैं। हालांकि यहाँ की मूर्तिकला में भी समय के साथ साथ परिवर्तन आया है, लेकिन चौथी शताब्दी के अंतिम दशकों में जो मूर्तियों की विशालता है उनमें जो मांसलता है उसमें कमी कर दी गई है। यहाँ की जो मूर्तियां हैं उनमें मांसलता में और ज़्यादा कसाव आ गया है। इनमें कम ओढ़े गए वस्त्रों को दर्शाया गया है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर कम ओढ़ा गया वस्त्र है। पहले क्या था कि एक पूरा कंधा कवर था, लेकिन यहाँ पर क्या अब कम ओढ़े गए वस्त्रों को दर्शाया गया है। ईसा की पांचवीं और छठी शताब्दी में वस्त्रों को प्रतिमाओं के परिमाण या आकार में ही शामिल कर दिया गया है। यानी पांचवीं और छठी शताब्दी में क्या हुआ है कि वस्त्र हमें एकदम से ऐसा लगने लगा है कि पारदर्शी टाइप हो, बिल्कुल शरीर से चिपका हुआ दर्शाया गया है। बुद्ध की प्रतिमाओं में वस्त्रों की पारदर्शिता स्पष्ट दृष्टिगोचर होती है। वही चीज बताई गई है कि इतना ज्यादा प्रतिमाओं में जो वस्त्रों को शामिल कर दिया गया है कि हमें लगने लगा है कि वस्त्र जो है पारदर्शी टाइप का है। अब देखिए ईसा की पांचवीं छठी शताब्दी में ही सारनाथ और कौशाम्बी भी मूर्तिकला के महत्वपूर्ण केंद्रों के रूप में उभरकर सामने आए हैं। सारनाथ में पाई जाने वाली बौद्ध प्रतिमाओं में दोनों कंधों को वस्त्र से ढका हुआ दिखाया गया है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं यहाँ पे हल्का सा वस्त्र दिखाया गया है, तो ये दोनों कंधों को ढके हुए हैं। सिर के चारों ओर आभा मंडल बना हुआ है, यानी यहाँ पर सिर के चारों ओर आभा मंडल दिखाया गया है, जिसमें अलंकरण यानी सजावट जो है बहुत कम की गई है। जबकि मथुरा में बुद्ध की मूर्तियों में ओढ़ने के वस्त्र की कई तहें देखने को मिलती हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर वस्त्रों की तह नहीं है, दोनों कंधे वस्त्र से कवर तो दिखाए गए हैं लेकिन बहुत ज़्यादा उनमें तह नहीं दिखने को मिलती हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं इस वाली मूर्ति में वस्त्र की कई तह दिखाई गई हैं, जबकि यहाँ पर ऐसा नहीं है, यहाँ पर बिल्कुल सिंपल सपाट सा वस्त्र दिखाया गया है। ये समझ में आ रहा है कि वस्त्र जो है दोनों कंधों पर पड़ा हुआ है, लेकिन उसमें बहुत ज़्यादा तह दिखाई नहीं दिखाई देती हैं। इसके अलावा जो मथुरा शैली की जो मूर्तियाँ हैं उसमें जो पीछे का आभा मंडल है, ये वाला जो पीछे का हिस्सा है, इस पर बहुत ज़्यादा अलंकरण भी किया गया है, जबकि सारनाथ शैली में बहुत ज़्यादा अलंकरण नहीं है। तो यहाँ पे वही चीज़ बताई गई है, जो मथुरा शैली की जो मूर्तियाँ हैं इनमें सिर के चारों ओर के आभा मंडल को अत्यधिक सजाया गया है। यहाँ पर नोट के रूप में कुछ लिखा गया है। देखिए गंगा की घाटी से बाहर के स्थलों में कुछ और भी स्तूप हैं, जैसे कि गुजरात में देव निमोरी का स्तूप। तो गुजरात में देव निमोरी का स्तूप ये गंगा घाटी के बाहर के स्तूपों का एक उदाहरण है। अब देखिए आपके अध्याय में मथुरा, सारनाथ और गांधार के पास से तक्षशिला से जो मूर्तियां मिली हैं उनकी विशेषताओं के बारे में बताया गया है। तो आपके सामने यहाँ पर पद्मासन मुद्रा की बुद्ध की एक मूर्ति है।
जो कि मथुरा के कटरा टीला से प्राप्त हुई है और यह मूर्ति जो है ईसा की दूसरी शताब्दी की मानी जाती है। इसमें आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे बीच में बुद्ध हैं और यहाँ पर बुद्ध को दो सहायक बोधिसत्वों के साथ दिखाया गया है, जिसमें एक वज्रपाणी है यानी हाथ में गदा लिए हुए है और दूसरा पद्मपाणी है। पद्मपाणी का मतलब हाथ में कमल लिए हुए है। बोधिसत्व का मतलब आप जानते होंगे कि कोई भी ऐसा व्यक्ति जो ज्ञान और बुद्धत्व प्राप्त करने की इच्छा रखता हो उसे बोधिसत्व कहा जाता है। बुद्ध इस मूर्ति में पद्यासन में है यानी पालथी मारकर बैठे हुए हैं। इनका जो दाहिना हाथ है, राइट हैंड है, वो अभय मुद्रा में है। अभय मुद्रा जो है निडरता का संदेश देती है और बायां हाथ इनकी बाईं जांघ पर रखा हुआ दिखाया गया है। उष्णीय यानी कि इनकी जो केश ग्रंथि है यानी कि बालों का जो जूड़ा है, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, इनकी जो केश ग्रंथि है इसको सिर पर सीधा उठा हुआ दिखाया गया है। इनकी जो संगति है यानी इनकी पोशाक जो है बाएं कंधे को ढकती है। जैसा कि हमने आपको पहले ही स्पष्ट कर दिया था, मथुरा शैली की जो भी मूर्तियां हैं उनमें पोशाक पूरे शरीर को कवर नहीं करती है, केवल बाएं कंधे पर पोशाक डाली हुई दिखाई गई है। बुद्ध के सिर के चारों ओर बहुत बड़ा प्रभामंडल दिखाया गया है, यानी आप देख पा रहे हैं बुद्ध के सिर के चारों ओर बहुत बड़ा प्रभामंडल यहाँ पर दिखाया गया है। यहाँ पर एक और प्रतिमा दी हुई है और ये प्रतिमा जो है बुद्ध मुख प्रतिमा है, यानी यहाँ पर केवल बुद्ध का सिर सिर दिखाया गया है। और ये प्रतिमा जो है तक्षशिला से प्राप्त हुई है। तक्षशिला वर्तमान में पाकिस्तान में पड़ता है और ये गांधार रीजन के बगल में है। तो यह जो बुद्धमुख प्रतिमा है ये ईसा की दूसरी शताब्दी कुषाण काल की मानी जाती है। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, यहाँ पर बुद्ध के घुंघराले केस घने हैं, यहाँ पे घुंघराले केस इसमें दिखाए गए हैं और सिर को तेज और रेखी परत से ये ढके हुए हैं। यानी आप देख पा रहे हैं यहाँ पर जो केसें हैं, केस में रेखी परतें दिखाई गई हैं तमाम तरह की, जिससे कि साबित हो रहा है कि ये घुंघराले बाल हैं। इनका जो मस्तक है, मस्तक समतल है, यानी मस्तक यहाँ पर सपाट समतल दिखाया गया है। इसमें इनकी बड़ी बड़ी पुतलियाँ, जो बड़ी बड़ी आंखों वाली पुतलियाँ हैं, इनमें अधमिची आंखें दिखाई गई हैं, यानी आंखें जो है खुली मुद्रा में नहीं है बल्कि यहाँ पर ध्यान मुद्रा में है और अधमिची आंखें हैं। चेहरा और कपोल, देखिए चेहरा और कपोल आप देखें तो जैसा कि हमने देखा था कि मथुरा शैली की जो मूर्तियां थी वहां पर चेहरा गोल था, जबकि यहाँ पर चेहरा गोल नहीं है। तो यहाँ पर चेहरा और कपोल भारत के अन्य भागों में पाई गई प्रतिमाओं की तरह गोल नहीं है। रूप के प्रस्तुतिकरण में रैखिकता है। अब देखिए रैखिकता का मतलब आप समझ पा रहे होंगे, यहाँ पर रेखाएं यहाँ पर बहुत तीखी टाइप दिखाई दे रही हैं। ये जो रेखाएं आप देख पा रहे हैं, नाक नाक की जो बनावट है, ऊपर जो भौएं हैं उनकी जो बनावट आप देख पा रहे हैं बहुत ज़्यादा तीखी बनावट है। तो यहाँ पर प्रस्तुतिकरण में रैखिकता है और यहाँ पर जो भारी रेखाएं जो हैं तीखी हैं, भारी रेखाएं आप देख पा रहे हैं, इस तरह की जो भारी रेखाएं ये बहुत तीखी हैं, जबकि सतह जो है समतल है, इनकी जो सतह है सतह समतल दिखाई गई है। वहीं मूर्ति भी कुछ भारी है, मूर्ति में भी भारीपन है, जैसे कान देख पा रहे हैं, कान काफी ज्यादा लंबे दिखाए गए हैं, दोनों तरफ के कान आप देख पा रहे हैं काफी लंबे दिखाए गए हैं, तो मूर्ति में भी भारीपन है। इसके अलावा मूर्ति में जो है प्रकाश और अंधेरे का प्रभाव भी दर्शाया गया है। जैसे ही आप देखते हैं साइड साइड से, तो यहाँ पे हल्का सा प्रभामंडल के रूप में एक प्रकाश और अंधेरा भी यहाँ दर्शाया गया, तो प्रकाश और अंधेरे के पारस्परिक प्रभाव पर पर्याप्त ध्यान दिया गया है। तो ये जो मूर्ति है ये गांधार शैली से प्रेरित मूर्ति है।
इसके अलावा एक मूर्ति और मिली है, ये आसनस्थ बुद्ध की प्रतिमा है, ये सारनाथ से प्राप्त हुई है। तो बुद्ध की यह प्रतिमा जो है ईसा की पांचवीं सदी के उत्तरार्ध की है, पांचवीं सदी के बाद की है, और यह चुनार के बलुआ पत्थर से बनी हुई है। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, इसमें शरीर पतला और संतुलित दिखाया गया है, लेकिन कुछ हल्का सा लंबा दिख रहा है। बाह्य रेखाएं सुकोमल और अत्यंत लयबद्ध हैं, यानी जैसी तीखी रेखाएं हमने यहाँ पर देखी थी बुद्धमुख प्रतिमा में, वैसी तीखी रेखाएं यहाँ पर नहीं हैं। तो बाह्य रेखाएं सुकोमल हैं और अत्यंत लयबद्ध हैं। अंग वस्त्र जो है शरीर से लिपटा हुआ है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, अंग वस्त्र यहाँ पर दोनों कंधों को कवर किया हुआ है और इस तरह का लग रहा है अंग वस्त्र कि जैसे कि पारदर्शी हो, इसमें बहुत ज़्यादा कपड़े की तह नहीं दिखाई गई है और एकीकृत आयतन का प्रभाव उत्पन्न करते हुए पारदर्शी टाइप दिख रहा है। मथुरा से प्राप्त पहली वाली प्रतिमाओं की तुलना में कपोलों की जो गोलाई है कम हो गई है, यानी कपोलों की गोलाई हल्की सी यहाँ पर कम हो गई है। हाथ धम्म चक्र प्रवर्तन की मुद्रा में छाती से नीचे रखे दिखाए गए हैं और गर्दन कुछ लंबी है। उष्णीय गोलाकार घुंघराले केसों से बना है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं इनका जो जूड़ा है ऊपर वाला उष्णीय, ये गोलाकार घुंघराले केसों से बना हुआ है। प्रभामंडल का जो केंद्रीय भाग है ये सादा समतल है। प्रभामंडल का जो केंद्रीय भाग सादा समतल दिखाया गया और यहाँ पर कोई साज सज्जा नहीं है। अब देखिए, अब आ जाते हैं दक्षिण भारतीय बौद्ध स्मारकों पर। तो दक्षिण भारत में बहुत सारे बौद्ध स्मारक हैं। सबसे पहले यहाँ पर आंध्र प्रदेश के वेंगी रीजन के जो स्तूप वगैरह हैं उनके बारे में बात की गई है। तो आंध्र प्रदेश के वेंगी रीजन में बहुत सारे स्तूप स्थल हैं, जैसे जगईपेट में है, अमरावती में है, भट्टी प्रोलो में है, नागार्जुन कोंडा में है और गोली आदि स्थलों पर स्तूप वगैरह या अन्य बौद्ध स्मारक पाए जाते हैं। यहाँ पर अमरावती स्तूप के बारे में बताया गया है। अमरावती स्तूप के बारे में पढ़ने से पहले जान लीजिए, अमरावती स्तूप बहुत पहले नष्ट हो चुका है। यानी अमरावती स्तूप हुआ, भरूच स्तूप हुआ, ये बहुत पहले नष्ट हो चुके हैं। केवल इनके अवशेष बचे हुए हैं जो कि म्यूजियम वगैरह में देखे जा सकते हैं। तो यहाँ पर अमरावती स्तूप के बगल से ही एक यहाँ पर आख्यान फलक मिला है और इस आख्यान फलक पर अमरावती स्तूप का चित्रांकन किया गया था और इस चित्रांकन के माध्यम से जो यहाँ के पुरातत्वविद वगैरह हैं ये जान पाए हैं कि कभी अपनी मूल अवस्था में ये स्तूप इस प्रकार से दिखता होगा। हालांकि यहाँ पर मूल स्तूप तो नहीं है, यहाँ पर पुरातत्वविदों की सहायता से एएसआई ने यहाँ पर इसकी एक रेप्लिका स्थापित करवाई है। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ये यहाँ पर एक डुप्लीकेट रेप्लिका है जो कि कभी वर्तमान रूप में इस तरह का स्तूप हुआ करता होगा, ये यहाँ पर ये शो करती है। तो यहाँ पर इसके बारे में बताया गया है कि सांची के स्तूप की तरह अमरावती के स्तूप में भी प्रदक्षिणा पथ है जो वेदिका से ढका हुआ है, वेदिका मतलब रेलिंग से ढका हुआ है, और वेदिका पर अनेक आख्यानात्मक प्रतिमाएं निरूपित की गई हैं।
गुंबदी स्तूप का ढांचा उभारदार स्तूप प्रतिमाओं के चौकों से ढका हुआ है और यह उसकी खास विशेषता है। यानी कहने का मतलब यह कि सांची के स्तूप में क्या था, सांची के जो स्तूप का गुंबद वाला ढांचा था उस पर कोई प्रतिमाएं वगैरह नहीं थी, प्रतिमाएं वगैरह उकेरी नहीं गई थी। जबकि यहाँ के स्तूप में क्या था, यहाँ के स्तूप में जो ढांचा था, गुंबद था, उस गुंबद पर उभारदार स्तूप प्रतिमाएं स्थापित की गई थी, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। यानी ऊपर की तरफ यहाँ पर उभारदार स्तूप प्रतिमाएं इस साइड में यहाँ पर उकेरी गई थी। अमरावती के स्तूप में ईसा पूर्व तीन शताब्दियों के निर्माण कार्य दृष्टिगोचर होते हैं, लेकिन इसका सर्वोत्तम विकास जो है ईसा की पहली और दूसरी शताब्दी में आकर हुआ है। अमरावती स्तूप से जो आकृतियां मिली हैं वो आकृतियां पतली हैं, उनमें गति और शरीर में तीन भंगिमाएं त्रिभंग रूप में दिखाई गई हैं। तीन भंगिमा का मतलब कि शरीर जो है तीन रूप से झुका हुआ या टूटा हुआ दिखाया गया है। सांची की प्रतिमाओं की तुलना में इन प्रतिमाओं का संयोजन अधिक जटिल है, यानी यहाँ पर जो प्रतिमाएं वगैरह मिली हैं उनका संयोजन काफ़ी ज़्यादा जटिल है। आख्यान फलक में बहुत ज़्यादा बारीकी से चित्रांकन किया गया है। हालांकि यहाँ की जो आख्यान फलक हैं उन आख्यान फलकों में जो भी चित्र हैं उन चित्रों में उनकी रूप की स्पष्टता पर अधिक ध्यान दिया गया है। भले ही आख्यान में उनका आकार छोटा हो या बड़ा हो, उनकी भूमिका कैसी भी हो, लेकिन उनके रूप की स्पष्टता पर बहुत ज़्यादा ध्यान दिया गया है। आख्यानों को नाना रूपों में यानी विभिन्न रूपों में चित्रित किया गया है। अमरावती की उद्गत प्रतिमाओं की तुलना में नागार्जुन कोंडा और गोली के कलाकारों ने काया की उभरी हुई सतहों का प्रभाव दिखाई देता है। यानी कहने का मतलब यह है कि अमरावती के अलावा जो नागार्जुन कोंडा गोली के जो कलाकार हैं, तो यहाँ पर जो स्तूप वगैरह मिले हैं, या फिर यहाँ पर जो बौद्ध स्मारकों की जो प्रतिमाएं हैं वो प्रतिमाएं अमरावती की तुलना में ज़्यादा उभरी हुई हैं। अमरावती, नागार्जुन कोंडा और गुंटापल्ली ये तीनों स्थान आंध्र प्रदेश में पड़ते हैं। तो यहाँ से बुद्ध की स्वतंत्र प्रतिमाएं भी पाई जाती हैं, यानी यहाँ पर स्तूपों के अलावा यहाँ से बुद्ध की स्वतंत्र अवस्था में प्रतिमाएं भी मिली हैं। गुंटापल्ली की बात करें तो गुंटापल्ली में चट्टान काटकर गजपृष्ठी यानी भवकोणी और वृत्ताकार चैत्य कक्ष ईसा पूर्व दूसरी शताब्दी में खोदकर बनाए गए थे। विशाखापट्टनम के पास अनाकपल्ली में चट्टानों को काटकर स्तूप बनाए गए थे। दक्षिण भारत की बात करें तो अब तक खुदाई में मिला सबसे बड़ा स्तूप सन्नति, जो कि कर्नाटक के गुलबर्ग जनपद में पड़ता है, ये सबसे बड़ा स्तूप माना जाता है। इसके अलावा देखिए यहाँ पर बुद्ध की प्रतिमाएं नहीं बनाई गई हैं। बुद्ध की प्रतिमाओं के साथ साथ यहाँ पर अन्य बौद्ध प्रतिमाएं जैसे कि अवलोकितेश्वर, पद्मपाणि, वज्रपाणि, अमिताभ और मैत्रेय जैसे जो बोधिसत्व हैं, इनकी प्रतिमाएं भी बुद्ध के साथ साथ बनाई गई हैं।
इसके बाद आ जाते हैं पश्चिम भारतीय गुफाओं पर। ये पश्चिम भारत में इस समय कौन कौन सी गुफाएं बनाई गई हैं तो वो हम यहाँ पर देखेंगे। देखिए, जैसा कि आप लोग जानते हैं, पश्चिम भारत में भी बहुत सारी बौद्ध गुफाएं हैं जो कि ईसा पूर्व दूसरी शताब्दी और उसके बाद की बताई जाती हैं। यानी ऐसा माना जाता है कि पश्चिम भारत की जो गुफाएं हैं वो ईसा से दो शताब्दी पहले से बनाना स्टार्ट हुई हैं और लगभग बाद तक ये बनती रही हैं। यहाँ की जो गुफाएं हैं, इन गुफाओं में वास्तुकला के मुख्यतः तीन रूप देखने को मिलते हैं। सबसे पहला रूप यहाँ बताया गया कि गजपृष्ठीय मेहराबी छत वाले चैत्य कक्ष हैं जो अजंता, पीतलखोड़ा और भज की गुफाओं में पाए जाते हैं। गजपृष्ठीय मेहराबी छत वाले स्तंभहीन कक्ष ये महाराष्ट्र के थाना नालसर में मिलते हैं। सपाट छत वाले चतुष्कोणी कक्ष जिसके पीछे की ओर एक वृत्ताकार छोटा कक्ष होता है, इस तरह के जो कक्ष हैं वो महाराष्ट्र के कोंडीवाइट में पाया गया है। अब देखिए, चैत्य शब्द यहाँ पे बार बार आया है। चैत्य का मतलब होता है कि इनका जो उपासना स्थल होता है उसको चैत्य बोलते हैं। वैसे चैत्य जो शब्द है वो चिता से निकला हुआ है, लेकिन जहां पर ये लोग पूजा करते हैं, इनका जो मंदिर होता है उसको चैत्य बोला जाता है। बौद्धों में से चैत्य बोलते हैं। तो चैत्य के विशाल कक्ष में अर्धवृत्ताकार चैत्य चाप मेहराब की प्रधानता होती थी। चैत्य का जो सामने का हिस्सा होता था खुला होता था और इसका मोहरा लकड़ी का बना होता था। इसके अलावा सभी चैत्य गुफाओं में पीछे की ओर स्तूप बनाना एक आम बात थी। यानी कहने का मतलब यह है कि पीछे की तरफ यहाँ पे स्तूप बना है, आगे चैत्य है, आगे मंदिर है, पीछे की तरफ इनका स्तूप बना होता था। इसके अलावा जो विहार है, विहार का मतलब जहां पर ये बौद्ध साधु या फिर जो जैन साधु वगैरह आराम करते थे, विश्राम करते थे, उस जगह को विहार करते हैं। तो विहार सभी गुफा स्थलों पर खोदे गए हैं। विहारों की निर्माण योजना में एक बरामदा, बड़ा कक्ष और इस कक्ष की दीवारों के चारों ओर प्रकोष्ठ बने होते हैं। कुछ महत्वपूर्ण विहार गुफाएं अजंता की गुफा संख्या बारह, विदसंख्या विदसा की गुफा संख्या ग्यारह, नासिक की गुफा संख्या तीन, दस और सत्रह, ये महत्वपूर्ण विहार गुफाएं हैं जो कि केवल साधुओं के रहने के लिए थीं। आरंभ की अनेक विहार गुफाओं के भीतर से चैत्य के मेहराबों और गुफा के प्रकोष्ठ द्वारों पर वेदिका डिजाइनों से सजाया गया है। यानी कहने का मतलब ये कि आरंभिक जो इनके जो विहार हैं या जो चैत्य के जो मेहराब हैं उनको डिजाइनों से सजाया गया, वेदिका यानी उनकी जो रेलिंग वगैरह उसको डिजाइनों से सजाया गया, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, यहाँ पर डिजाइन बना हुआ है, इनसे सजाया गया है। नासिक की विहार गुफाओं के सामने के स्तंभों के घट आधार और घट शीर्ष पर मानव आकृतियां उकेरी गई हैं। यानी नासिक की जो विहार गुफाएं हैं जहां पर साधु संत रहते थे, उन गुफाओं के जो भी स्तंभ हैं, ये वाले जो स्तंभ हैं, इन पर ऊपर की तरफ नीचे की तरफ जो मानव आकृतियां उकेरी गई हैं।
एक विहार गुफा जुन्नार, जो कि महाराष्ट्र में पड़ता है, यहाँ पर खोदी हुई है, जो आम जनता में गणेश लेनी के नाम से प्रसिद्ध है, क्योंकि इसमें गणेश जी की प्रतिमा बाद में स्थापित की हुई है, इसी वजह से इस गुफा को गणेश लेनी के नाम से जाना जाता है। आगे चलकर इस विहार के कक्ष के पीछे एक स्तूप भी जोड़ दिया गया है, जिससे यह चैत्य विहार हो गया है। देखिए वैसे क्या होता था, वैसे इनके चैत्य अलग होते थे और विहार अलग होते थे। चैत्य वह स्थान है जहां पर ये लोग पूजा अर्चना करते थे और विहार वह स्थान है जहां पर ये लोग निवास वगैरह करते थे। तो बाद के समय में क्या हुआ है कि चैत्य से लगा हुआ ही विहार बना दिया गया, तो उसे चैत्य विहार कहा गया है। ईसा की चौथी और पांचवीं शताब्दी के स्तूपों में बुद्ध की प्रतिमाएं संलग्न की गई हैं, यानी कि ईसा की चौथी पांचवीं शताब्दी के जो स्तूप हैं उनमें बुद्ध की प्रतिमाएं भी जोड़ दी गई हैं। जुन्नार, जुन्नार में खुदी हुई गुफाओं का सबसे बड़ा समूह है। जुन्नार में करीब 200 से ज़्यादा गुफाएं हैं, जो कि महाराष्ट्र का सबसे बड़ा गुफा समूह है। पश्चिमी गुफा स्थलों में सबसे महत्वपूर्ण स्थलों में अजंता, पीतलखोड़ा, एलोरा, नासिक, भज, जुन्नार, कार्ला और कन्हेरी की गुफाएं ये शामिल हैं। तो अब यहाँ पर बात करते हैं अजंता गुफा स्थल की। अजंता जो है महाराष्ट्र राज्य के औरंगाबाद जिले में स्थित है और अजंता में कुल 26 गुफाएं हैं, जिनमें से चार गुफाएं चैत्य गुफाएं हैं, यानी मंदिर वाली गुफाएं हैं। और इन चैत्य गुफाओं का समय प्रारंभिक चरण यानी कि ईसा पूर्व दूसरी और पहली शताब्दी, तो ईसा पूर्व पहली दूसरी शताब्दी की यहाँ पर दो गुफाएं हैं। गुफा नंबर 10 और 9 जो है ये ईसा पूर्व दूसरी और पहली शताब्दी की गुफाएं हैं। और पर्वतीय चरण यानी कि ईसा पूर्व पांचवीं शताब्दी की गुफाओं में दो चैत्य गुफाएं यहाँ पर गुफा नंबर 19 और 26 हैं। देखिए अजंता ही एक ऐसा उदाहरण है जहां ईसा पूर्व पहली शताब्दी और ईसा की पांचवीं शताब्दी के चित्र पाए जाते हैं। यानी कि अजंता की जो गुफाएं हैं न केवल अपनी मूर्तिकला के लिए बल्कि अपनी भित्ति चित्र की परंपरा के लिए भी फेमस हैं। तो यहाँ पर जो है ईसा पूर्व पहली शताब्दी और ईसा की पांचवीं शताब्दी तक के चित्र देखे जा सकते हैं। अजंता और पश्चिमी दक्कन की गुफाओं के शिलालेखों में काल तिथि का उल्लेख नहीं मिलता है। यहाँ की जो भी गुफाएं हैं उन गुफाओं में जो भी इनकी काल तिथि है उनका उल्लेख नहीं मिलता है और ना ही यहाँ के जो भित्ति चित्र हैं उनके चित्रकारों के नाम भी देखने को यहाँ पर नहीं मिलते हैं। चैत्य गुफा संख्या 1926 विस्तृत रूप से उत्कीर्ण की गई है। देखिए यहाँ पर सबसे बड़ी जो गुफा है वो गुफा संख्या 26 जो है सबसे बड़ी है और इसके भीतर का संपूर्ण बड़ा कक्ष यानी मंडप बुद्ध की अनेक प्रतिमाओं से उकेरा गया है और इसमें सबसे बड़ी प्रतिमा जो है महापरिनिर्वाण की है। जैसा कि आप लोग जानते हैं बुद्ध जिस समय बुद्ध की मृत्यु हुई थी उस घटना को महापरिनिर्वाण कहा जाता है। तो यहाँ पर सबसे बड़ी प्रतिमा यही वाली है। यहाँ की जो शेष सभी गुफाएं हैं ये विहार चैत्य किस्म की हैं। उनमें खंभों वाला बरामदा, खंभों वाला मंडप और दीवार के साथ साथ प्रकोष्ठ बने हुए हैं। अजंता में पूजा स्थल की प्रतिमाएं आकार की दृष्टि से बड़ी हैं और आगे बढ़ने की ऊर्जा के साथ प्रदर्शित की गई हैं, जैसे कि आगे की तरफ बढ़ रही हों, एक गति दिखाई गई है।
इसके अलावा यहाँ के जो चित्र हैं, चित्रों के बारे में बताए गए हैं, बताया गया है कि ईसा पूर्व पहली शताब्दी के चित्रों में रेखाएं काफ़ी ज़्यादा पैनी हैं, रंग सीमित हैं और आकृतियां जो हैं पहली शताब्दी की वो स्वाभाविक रूप से बिना बढ़ा चढ़ाकर अलंकृत किए हुए रंगी हुई हैं। ईसा की पांचवीं शताब्दी के अजंता चित्रों में बाहर की ओर प्रक्षेप दिखलाया गया है, हल्का सा त्रिआयामी इफेक्ट क्रिएट करने का प्रयास किया गया है। हालांकि रेखाएं फिर भी अत्यंत स्पष्ट हैं और उनमें पर्याप्त लयबद्धता देखने को मिलती है। जो पांचवीं शताब्दी के चित्र हैं उनका प्रतिरूपण सुकोमल है, भारी रेखाएं शरीर के आयतन में विलीन प्रतीत होती हैं, जिससे कि जो थ्री डी इफेक्ट है ये उत्पन्न होता है। देखिए, गुफाओं का निर्माण हो या फिर यहाँ पर चित्रकला का विकास हो, ये दोनों गतिविधियां साथ साथ में हुई हैं। ऐसा नहीं है कि गुफाएं पहले बन गई हों, चित्रकारी बाद में की गई हो, नहीं, ऐसा नहीं है। जैसे जैसे जो जो स्थान तैयार होते गए हैं उन स्थानों पर चित्रकारी भी साथ के साथ की जाती रही है। आकृतियों को त्रिआयामी बनाने हेतु विशेष प्रभाव लाने के लिए यहाँ पर गोलाकार संयोजन का प्रयोग किया गया है। जैसे अर्धनिर्मित लंबी आंखें बनाई गई हैं, स्वाभाविक भंगिमाएं और एवं बढ़ा चढ़ाकर न बनाए गए चेहरों का प्रयोग विशिष्ट रूप से किया गया है। यानी यहाँ पर जो भी आकृतियां वगैरह उकेरी गई हैं या चित्रकारी वगैरह की गई, सब स्वाभाविक दिखाई गई है, बढ़ा चढ़ाकर नहीं दिखाई गई है। और यहाँ की जो प्रतिमाओं के विषय हैं ये बुद्ध के जीवन की घटनाएं हैं, इसके अलावा जातक कथाएं हैं और अवदान कथाओं के प्रसंग हैं। कुछ चित्र जैसे कि सिंहल अवदान, महाजनक जातक और विदुर पंडित जातक के प्रसंग गुफा की संपूर्ण दीवार को कवर किए हुए हैं। इसके अलावा देखिए, अजंता की गुफाओं में पद्मपाणि और जो वज्रपाणि जो बोधिसत्व हैं, इनकी आकृतियां यहाँ की गुफा में एक आम बात है और ये अनेक गुफाओं में यहाँ पर पाई जाती हैं। देखिए, पद्मपाणि और वज्रपाणि को इन गुफाओं का अभिरक्षक माना गया है। ऐसा माना जाता है कि ये दोनों जो है इन गुफाओं के अभिरक्षक हैं। अजंता के महत्वपूर्ण संरक्षकों में बराहदेव, यहाँ पे नाम बताए गए हैं कौन कौन से शासक जो हैं जिन लोगों ने इन्हें संरक्षण प्रदान किया है। तो अजंता के महत्वपूर्ण संरक्षकों में बराहदेव की गुफा संख्या सोलह के संरक्षक हैं, जो कि वाकाटक नरेश हरिसेन का प्रधानमंत्री था। उपेंद्र गुप्त जो है गुफा संख्या सत्रह से लेकर बीस के संरक्षक हैं, जो उस क्षेत्र के स्थानीय शासक थे और वाकाटक नरेश हरिसेन के सामंत थे। बुद्धभद्र जो है गुफा संख्या छब्बीस के संरक्षक थे और मथुरादास जो है गुफा संख्या चार के संरक्षक थे। तो इनके नाम यहाँ पर उल्लेखनीय हैं। एक देखिए यहाँ पर अजंता की जो गुफा संख्या छब्बीस है, जो कि सबसे बड़ी गुफा है यहाँ की, यहाँ पर मार विजय का चित्रण किया गया है। मार विजय का मतलब क्या है, ऐसे आप समझ सकते हैं इसको कोरिलेट करके। जैसे सनातन धर्म में क्या है कि जब कोई व्यक्ति साधना करता है, ईश्वर की साधना करता है, ब्रह्मा जी की या किसी की, तो बीच बीच में उसको उसके साधना से भटकाने के लिए अप्सराएं वगैरह भेजी जाती हैं। तो वही चीज़ यहाँ पे कॉन्सेप्ट अपनाया गया है। मार मतलब काम यानी इच्छा का द्योतक है। तो मार का मतलब ये कि मार यानी काम ने या फिर जो इच्छा है, इच्छा ने अपनी सेना भेजी है बुद्ध को अपने मार्ग से विचलित करने के लिए ताकि उनकी साधना पूरी ना हो पाए। तो वही यहाँ पर दिखाया गया कि कैसे उन्होंने उस मार्ग पर विजय हासिल की है।
तो यहाँ पे मार के बारे में बताया कि मार काम यानी इच्छा का द्योतक है। तो मार विजय का विषय एक मूर्ति कलात्मक प्रतिरूपण है, जिसे अजंता की गुफा संख्या 26 में प्रस्तुत किया गया है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, मूर्ति फलक में बुद्ध की आकृति को बीच में मार की पुत्री और सेना से घिरा हुआ दिखाया गया है। यहाँ पे बीच में मार की देख पा नीचे मार की पुत्री है, साइड से सेना आ रही है, ठीक है, ये इन पे हमला करने वाली है, इस तरह से चित्रांकन किया गया है। हालांकि कुछ लोग जो है इनको विचलित करना चाह रहे हैं, कुछ लोग ऐसे भी हैं जो कि इनके प्रभाव से प्रभावित भी हो गए हैं, तो इनके आगे हाथ जोड़ के खड़े हुए हैं, नीचे की तरफ आप देख पा रहे हैं। तो यह घटना जो है बुद्ध के ज्ञानोदय का हिस्सा है। जैसा कि मैंने आपको बताया था, जैसा कि सनातन धर्म में जब कोई व्यक्ति साधना करता है तो अप्सराओं वाला कॉन्सेप्ट है, वही कॉन्सेप्ट यहाँ पर दर्शाया गया है। इसमें सिद्धार्थ के उनके मानसिक संजोग की स्थिति का मानवीकरण किया गया है, जिससे होकर बुद्ध को बुद्धत्व प्राप्ति यानी ज्ञानोदय के समय गुजरना पड़ा था। तो बताया गया कैसे बुद्धत्व प्राप्त करते समय बुद्ध को उनके मार्ग से भटकाने के लिए मार मार की सेना भेजी गई थी। तो ये बात यहाँ पे बताई गई है। इसके बाद आ जाती हैं एलोरा की गुफाएं। देखिए, एलोरा की गुफाएं भी औरंगाबाद जिले में पड़ती हैं और ये करीब अजंता से 100 किलोमीटर की दूरी पर हैं। एलोरा में बौद्ध, ब्राह्मण और जैन तीनों धर्मों की कुल मिलाकर 34 गुफाएं हैं। एलोरा की गुफाएं अजंता की गुफाओं की तुलना में नवीन हैं, यानी अजंता की जो गुफाएं हैं वो ईसा पूर्व दूसरी शताब्दी से लेकर पांचवीं छठवीं शताब्दी तक की हैं। वहीं एलोरा की गुफाएं जो हैं इनका निर्माण ईसा की पांचवीं शताब्दी से लेकर ग्यारहवीं शताब्दी तक बीच में हुआ है और यहाँ पर तीनों ही धर्मों की गुफाएं एक साथ पाई जाती हैं। ये भारत में एक ऐसा एकमात्र गुफा स्थल है जहां पर तीनों धर्मों की गुफाएं एक साथ पाई जाती हैं। एलोरा और औरंगाबाद की जो गुफाएं हैं ये दो विशेष धर्मों के बीच में जो अंतर चल रहा है, खास करके उस समय बौद्ध धर्म और ब्राह्मण धर्म के बीच में जो संघर्ष चल रहा था, जो अंतर चल रहा था, उसको दर्शाती हैं। बौद्ध गुफाओं में बौद्ध धर्म के वज्रयान संप्रदाय की अनेक प्रतिमाएं हैं, जैसे तारा, महामयूरी, अक्षोभ्य, अवलोकितेश्वर, मैत्रेय, अमिताभ, इन सब की प्रतिमाएं प्रस्तुत की गई हैं। अगर तीनों धर्मों की गुफाओं के साइज को कंपेयर करें तो बौद्ध गुफाएं जो हैं आकार की दृष्टि से काफी ज्यादा बड़ी हैं। बौद्ध गुफाओं में एक दो यहाँ तक कि उनमें तीन मंजिलें गुफाएं भी हैं, जबकि ब्राह्मण धर्म की यहाँ पर केवल एक ही गुफा दो मंजिली गुफा है और ये गुफा संख्या चौदह है। अजंता में भी दो मंजिली गुफाएं खुदी हुई हैं, लेकिन एलोरा में तीन मंजिली गुफा बनाना यहाँ की एक विशेष उपलब्धि कही जा सकती है। बौद्ध गुफाओं में बुद्ध की प्रतिमाएं आकार में काफी ज्यादा बड़ी हैं और पद्मपाणि, वज्रपाणि की जो प्रतिमाएं हैं आमतौर पर उनके अंगरक्षक के रूप में बनाई गई हैं। ब्राह्मण गुफाओं में से कई गुफाएं शैव धर्म को समर्पित हैं, लेकिन उनमें शिव और विष्णु और पौराणिक कथाओं के अनुसार उनके अवतारों की प्रतिमाएं भी प्रस्तुत की गई हैं। यानी कहने का मतलब ये है कि वैसे तो यहाँ पर शैव धर्म की गुफाएं भी हैं, लेकिन ऐसा नहीं है शैव धर्म की गुफाओं में विष्णु जी के अवतार नहीं दर्शाए गए हों, वहां पर उनके अवतारों को भी दर्शाया गया है। ये बात यहाँ पे बताई गई है।
एलोरा की प्रतिमाएं अति विशाल हैं और इनका आयतन बाहर निकला हुआ है, जो चित्र की परिधि में गहराई उत्पन्न करता है। यानी कहने का मतलब यह है कि यहाँ पर जो भी चित्र उत्कीर्ण किए गए हैं वो काफ़ी गहराई से उत्कीर्ण किए गए हैं। इसी वजह से यहाँ की प्रतिमाएं जो है काफ़ी अति विशाल दिखाई देती हैं, इनका आयतन बाहर निकला हुआ दिखाई देता है। एलोरा में जो कलाकार हैं ये भिन्न भिन्न स्थानों से आए थे, जैसे विदर्भ से, कर्नाटक से, तमिलनाडु या फिर अन्य स्थानों से आकर यहाँ पर उन्होंने प्रतिमाएं उकेरी हैं। तो इसी वजह से इस स्थल पर विभिन्न शैलियों का संगम देखा जा सकता है। यहाँ की जो गुफा संख्या सोलह है इसको कैलाश लेनी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर केवल एक अकेली गुफा को काटकर एक शैल मंदिर बनाया गया है, जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। आगामी अध्याय में हम इसके बारे में विस्तृत चर्चा करेंगे। इसके बाद एक अन्य स्थल है एलिफेंटा। एलिफेंटा की गुफाएं हैं और यहाँ पर कुछ अन्य स्थल हैं। एलिफेंटा की गुफाएं जो हैं शैव धर्म से संबंधित हैं और ये मुंबई के पास स्थित हैं। ये गुफाएं भी एलोरा की समकालीन हैं, यानी जिस समय एलोरा की गुफाएं बनाई जा रही थी ठीक उसी समय इनका भी निर्माण हो रहा था। इनकी प्रतिमाओं की बात करें तो इनकी प्रतिमाओं में शरीर का पतलापन हल्के प्रभावों के साथ दृष्टिगोचर होता है, यानी यहाँ की जो प्रतिमाएं दिखने में हल्की सी पतली लगती हैं। एलिफेंटा की गुफाओं में एक विशाल महेश मूर्ति है जिसके तीन सिर हैं, जैसा कि इमेज में देख पा रहे हैं। तो यह महेश मूर्ति की जो प्रतिमा है ईसा की छठी शताब्दी के प्रारंभिक काल में बनाई गई थी और यह गुफा के मुख्य देवालय में स्थापित है। आकार में काफी ज्यादा बड़ी है। इसका बीच का जो सिर है वो शिव की मुख्य मूर्ति है, ये वाला सिर जो है शिव की मुख्य मूर्ति है और दोनों ओर के दृश्यमान सिर जो है भैरव और उमा के हैं, यानी एक साइड में यहाँ पर भैरव का सिर है और एक साइड में यहाँ पर उमा का सिर है। इसमें शिव का जो है सर्वसमावेशी पक्ष दर्शाया गया है। इसका जो प्रतिरूपण है कोमल है, सतह समतल है, चिकनी है और इसमें चेहरा जो है काफी ज्यादा बड़ा है। वहीं शिव भैरव के जो पार्श्वमुख को गुस्से में बाहर निकली हुई आंख और मूंछ के साथ दर्शाया गया है, यानी जहां पर जो भैरव वाला मुख है इसको काफी ज्यादा एंगर में दर्शाया गया है, जिसमें आंख और मूंछ है, जैसा कि आप यहां पर देख पा रहे हैं। इसके अलावा यहां पर कुछ कुछ नोट में बताया गया है। देखिए, दक्कन में जो चट्टान काटकर गुफा बनाने की परंपरा है केवल महाराष्ट्र तक सीमित नहीं रही है, बल्कि ये कर्नाटक में चालुक्य राजाओं के संरक्षण में, मुख्य रूप से बादामी और ऐहोली में, आंध्र प्रदेश के विजयवाड़ा रीजन में, तमिलनाडु में पल्लव राजाओं के संरक्षण में, यानी मुख्यतः महाबलीपुरम में, यहाँ भी ये पाई जाती है। इसके अलावा देखिए, केवल और केवल यहाँ पर पत्थर की मूर्तियां नहीं बनाई गई इस काल में, बल्कि स्थानीय स्तर की जो परंपराओं में जो मिट्टी की मूर्तियां बनती थी वो भी बनाई गई हैं। तो यहाँ पर वही चीज बताई गई है कि पत्थर की धार्मिक मूर्तिकला की परंपरा के साथ साथ समानांतर रूप से स्वतंत्र स्थानीय परंपरा, जिसमें मिट्टी की छोटी छोटी आकृतियां बनाई जाती थी, ये भी यहाँ पर चलती रही है। इनमें से मिट्टी की छोटी छोटी जो आकृतियां बनाई गई हैं उनमें से कुछ खिलौने हैं, कुछ छोटी छोटी धार्मिक आकृतियां हैं और कुछ विश्वास के आधार पर कष्टों और पीड़ाओं के निवारण के लिए बनाई गई लघु मूर्तियां हैं। तो ऐसा नहीं है कि इस रीजन में केवल और केवल पत्थर की मूर्तियां बनाई गई हों, यहाँ पर मिट्टी की प्रतिमाएं या टेराकोटा की प्रतिमाएं भी बनाई गई हैं।
इसके बाद है मध्य भारतीय गुफाएं। तो मध्य भारतीय गुफाओं में बाघ गुफा स्थल आ जाते हैं जो कि मध्य प्रदेश में पड़ते हैं। बाघ गुफा स्थल जो है ये बौद्ध भित्ति चित्रों वाली गुफाएं हैं जो कि एमपी के धार जिला मुख्यालय से सत्तानवे किलोमीटर की दूरी पर स्थित हैं। बाघ गुफाएं सातवाहन काल में चट्टानों को काटकर बनाई गई थीं। चूंकि इन गुफाओं का मुख बघानी नामक मौसमी नदी की एक तरफ है, इसी वजह से इनको बाघ गुफाएं भी कहा जाता है। आज मूल रूप से नौ गुफाओं में से यहाँ पर केवल पांच गुफाएं ही बची हैं, जिनमें से सभी भिक्षुओं के विहार या फिर चतुष्कोण वाले विश्राम स्थान हैं। यहाँ की खास बात क्या है कि यहाँ पर बहुत बड़े बड़े कक्ष नहीं है, बल्कि यहाँ पर लघु कक्ष हैं। तो लघु कक्षों के पीछे चैत्य अर्थात प्रार्थना कक्ष भी यहाँ पर लगा होता है। इन पांच गुफाओं में से सबसे महत्वपूर्ण गुफा संख्या चार है, जिसे आमतौर पर रंग महल के नाम से जाना जाता है। यहाँ पर दीवार और छत पर चित्र अभी भी दिखाई देते हैं। इसके बाद है पूर्वी भारत की गुफा परंपरा। देखिए, जैसे पश्चिमी भारत में गुफाएं चट्टानों को काटकर बनाई गई हैं, तो ठीक ऐसी ही गुफाएं जो है पूर्वी भारत में भी बनाई गई हैं। पूर्वी भारत में भी विशेषकर आंध्र प्रदेश और उड़ीसा के तटीय क्षेत्रों में बौद्ध गुफाओं का, जैन गुफाओं का निर्माण हुआ है। तो सबसे पहले बात करते हैं गुंटापल्ली की गुफाओं की। गुंटापल्ली आंध्र प्रदेश में एलुरु जिले में स्थित है। यहाँ पर क्या है, मठों की संरचना के साथ पहाड़ों में गुफाओं का निर्माण हुआ है। यह एक ऐसा विशेष स्थल है जहां पर स्तूप, विहार एवं गुफाओं का एक ही स्थान पर निर्माण हुआ है। यहाँ पर यानी स्तूप भी है, रहने के लिए विहार भी है और चैत्य, इन तीनों का एक ही स्थान पर निर्माण हुआ है। ये यहाँ की खास बात है। हालांकि यहाँ पर भी अगर कंपेयर करें तो पश्चिमी भारत की गुफाओं की तुलना में पूर्वी जो भारत की गुफाएं हैं ये आकार में छोटी हैं। विहार गुफाओं का निर्माण यहाँ पर सबसे अधिक संख्या में हुआ है, यानी यहाँ पर विहार गुफाएं, साधुओं के रहने वाली जो विहार गुफाएं, उनका निर्माण सबसे ज्यादा हुआ है। अधिक छोटी होने के बावजूद मुख्य विहार गुफाएं बाहर से चैत्य तोरणों से सजी हुई हैं। यानी छोटी होने के बावजूद भी यहाँ की जो गुफाएं हैं बाहर से जो चैत्य के साइज का, चैत्य के हिसाब का जो तोरण होता है, प्रवेश द्वार होता है, उससे ही सजी हुई हैं। ये गुफाएं जो आयताकार हैं, इनकी छतें मेहराबदार होती हैं। छत इनकी जो है मेहराबदार, इस तरह की मेहराबदार है, जो बिना बड़े कक्ष के एक मंजिली या दो मंजिली हैं। इनका निर्माण जो है संभवतः ईसा पूर्व दूसरी शताब्दी में हुआ है, यानी ये गुफाएं भी काफी प्राचीन है। इनका निर्माण जो है ईसा पूर्व दूसरी शताब्दी में हुआ था। फिर इसके बाद है अनकापल्ली की गुफाएं। अनकापल्ली की गुफाएं जो है आंध्र प्रदेश में विशाखापट्टनम के समीप पड़ती हैं और इन गुफाओं का निर्माण जो है चौथी या पांचवी शताब्दी ईस्वी में हुआ है। ये एक ऐसा विशिष्ट स्थल है जहां पर चट्टान काटकर देश के सबसे बड़े स्तूप का निर्माण हुआ है और इस बड़े स्तूप के चारों ओर छोटे छोटे स्तूप भी बनाए गए हैं। खंडगिरी, उदयगिरी की गुफाएं।
खंडगिरी उदयगिरी की गुफाएं जो हैं उड़ीसा में भुवनेश्वर के पास पड़ती हैं। इन गुफाओं में खारवेल जैन राजाओं के शिलालेख पाए जाते हैं और इन शिलालेखों के अनुसार ये गुफाएं जो हैं स्पेशली जैन मुनियों के लिए बनाई गई थी। इनमें से कई जो हैं वो मात्र एक कक्ष वाली गुफाएं हैं। बड़ी गुफाओं में आगे स्तंभों की कड़ी बनाकर बरामदे के पिछले भाग में कक्षों का निर्माण किया गया है, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं। आगे यहाँ पर स्तंभों की एक कड़ी है, फिर बरामदा है, फिर पीछे कक्ष बनाए गए हैं। इन कक्षों के प्रवेश का ऊपरी भाग चैत्य तोरणों और आज भी प्रचलित स्थानीय लोक कथाओं के संदर्भ में सुसज्जित है। यानी कहने का मतलब यह कि यहाँ पर जो इनके प्रवेश द्वार हैं ये चैत्य तोरणों से और जो भी स्थानीय लोक कथाएं हैं तो उनसे सुसज्जित इसे किया गया है। तो ये था हमारा आज का वीडियो। I hope आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। देखिए, आप लोगों से मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अब आपको नोट्स बनाने की आवश्यकता नहीं है। आप सीधे सीधे हमारे टेलीग्राम पर जाकर नोट्स परचेज कर सकते हैं या फिर यहाँ से क्लास नोट्स की pdf भी डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा इस अध्याय से संबंधित अभ्यास प्रश्नों वाली जो श्रृंखला का वीडियो है वो मैंने ऑलरेडी बनाया हुआ है, आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर उसको देख सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। आशा करता हूँ कि आपको ये सीरीज पसंद आ रही होगी। तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद।